Hello students, welcome back to our YouTube channel Ashima Classes. Today we discuss about steps to improve your communication skills, या फिर हम कह सकते हैं how to improve your communication skills. वो कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो हमें अपनी communication skills को इम्प्रूव करने के लिए लेने चाहिए। Personality Development and Communication में आप लोगों के सिलेबस में ये टॉपिक है, आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, इसके आपके एग्ज़ाम में आने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। या फिर आप कम्युनिकेशन से रिलेटेड कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। देखिए, इस, सबसे पहले हम जान लेते हैं कम्युनिकेशन किसे कहते हैं। What is communication? Communication जब एक पर्सन अपनी फीलिंग्स, इमोशंस, आइडियाज़ को किसी अनदर पर्सन को शेयर करता है, उसे ही हम कम्युनिकेशन कहते हैं। There are two types of communication, verbal and non verbal. Verbal communication वो कम्युनिकेशन कहलाती है जो हम लिखकर और बोलकर कर सकते हैं, लेकिन नॉन वर्बल कम्युनिकेशन जिसमें हमें ना ही लिखना पड़ता ना ही बोलना पड़ता, वो हमारे बॉडी लैंग्वेज, फेस एक्सप्रेशन या फिर हमारे गेस्चर्स से पता चलती है, राइट right? तो अब आ जाते हैं हम वो कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो हमें communication skills को इम्प्रूव करने के लिए लेने चाहिए। First one is eye contact. Eye effective communication करने के लिए सबसे पहले आई कॉन्टैक्ट का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है और ये पता चलता है कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है। अगर किसी पर्सन के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता है तो वो आई कांटेक्ट नहीं कर पाता, तो इससे आपकी पर्सनैलिटी का पता चलता है और आपके कॉन्फिडेंस का पता चलता है। The receiver start trusting to him, जो आपकी बात सुन रहा है पर्सन, उसको आप पर ट्रस्ट आता है और वो आपकी बातों में इंटरेस्ट लेता है आई कांटेक्ट करने की वजह से। तो क्या लिखेंगे हम? The receiver start trusting to him and show interest in his word. Listen to him properly, वो आपको प्रॉपरली सुनता है। Maintain eye contact builds creditability. अगर आप आई कॉन्टैक्ट बनाए रखते हैं तो क्रेडिटेबिलिटी होती है, मतलब विश्वसनीयता बढ़ती है। मान लीजिए आप सेल पर्सन हैं, अगर आप कस्टमर से आई कांटेक्ट बनाए रखते हैं तो कस्टमर को आप पर ट्रस्ट आता है, आप पर विश्वास होता है, जो भी आप प्रोडक्ट बेचने जा रहे हैं उसको आपकी बातों पर विश्वास होने लगता है। And also it shows you care about your listener, और इससे भी पता चलता है कि आपको अपने लिसनर की कितनी केयर है। मान लीजिए अगर आप इंटरव्यू देने गए हैं और आपसे इंटरव्यूअर आई कांटेक्ट नहीं करता, मतलब उसको आपकी फ़िक्र ही नहीं है कि आप इंटरव्यू देना है, आप उससे बात करना है और वो आपको इग्नोर कर रहा है, मतलब उसको आपकी केयर ही नहीं है, आप में इंटरेस्ट ही नहीं है। तो आई कांटेक्ट होना एक कन्वर्सेशन में बेहद ज़रूरी है। या फिर आप इंटरव्यू देने गए हैं तो आपको भी आई कांटेक्ट रखना है ताकि इससे आपका कॉन्फिडेंस का पता चले और आपकी पर्सनैलिटी का पता चले। Second one is body language. Your body language is as important as your words. जैसे आपके कन्वर्सेशन में वर्ड ज़रूरी हैं, बॉडी लैंग्वेज भी उसी तरीके से एक इंपॉर्टेंट रहती है कन्वर्सेशन में।
Because body behaviour tells about your personality. Body behaviour जो होता है आपकी पर्सनैलिटी के बारे में बताता है। It shows your emotions to your listener. ये आपके इमोशंस को शेयर करता है, आपके इमोशंस को दिखाता है लिसनर को। क्योंकि आप अगर किसी से बात करने में डर रहे हैं तो सामने वाले को पता चल जाएगा आपके इमोशंस के बारे में कि इसे इंग्लिश से डर लगता है या फिर आप किसी इंटरव्यू में डर रहे हैं। तो आपका बॉडी लैंग्वेज ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं या ऐसा नहीं कुछ ज़्यादा ही हिल रहे हैं बोलते समय, ठीक है। तो आपकी बॉडी लैंग्वेज भी उसी तरीके से एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जैसे कि आपके वर्ड्स, राइट। सेकंड है हमारा listen properly. No matter how good are you in communication, but if you are not good at hearing other than all the game ends. ये मैटर नहीं करता कि आपको कितनी अच्छी कम्युनिकेशन आती है या आप कितनी अच्छी कम्युनिकेशन करते हैं, अगर आपको किसी की बात सुनने की आदत ही नहीं है। क्योंकि अगर आप किसी की बात सुन ही नहीं पाते तो आपका क्या फ़ायदा कि आप अच्छी कम्युनिकेशन करते हैं। क्योंकि सबसे पहले आपको दूसरे की बात सुननी होती है, तभी हम, हम कह सकते हैं कि आप कम्युनिकेशन में अच्छे हैं। Effective communication is where you also listen properly instead of just throwing your words. देखिए, इफेक्टिव कम्युनिकेशन हम जब ही कह सकते हैं जब आप दूसरे की बात को प्रॉपरली सुनते हैं। ये नहीं कि सिर्फ आप अपने ही वर्ड्स बोले जा रहे हैं और दूसरे की बात सुनते ही नहीं हैं और आप कहते हैं आप कम्युनिकेशन अच्छी कर लेते हैं, तो इसे भी हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं कह सकते। It shows your respect them. ये आप क्या शो करते हैं कि आप दूसरे की कितनी रिस्पेक्ट करते हैं। It it sends them vibes that you are interested in their conversation. इससे ये पता चलता है कि आप दूसरे की, जिससे आप कन्वर्सेशन कर रहे हैं, आप उसकी कितनी रिस्पेक्ट करते हैं और उसको, उससे आपको बात करने में कितना इंटरेस्ट है। क्योंकि अगर आप किसी की बात सही से नहीं सुन रहे हैं तो इसका मतलब आपको उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है, तभी आपने उसकी बात सही से सुनी नहीं है। तो लिसन प्रॉपरली ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपनी communication skills को इम्प्रूव करने का। क्योंकि आप अच्छा बोल लेते हैं ये ज़रूरी नहीं, बल्कि आपको किसी की बात को प्रॉपरली साथ में सुनना भी चाहिए, तभी हम कह सकते हैं इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन आप कर पाते हैं। अब है हमारा टेक टाइम टू रिस्पॉन्ड, मतलब हमें आंसर देने से पहले सोच लेना चाहिए, क्योंकि अगर हम कुछ टाइम नहीं लेते हैं सोचने से पहले तो हमें ये देख लेना चाहिए कि सामने वाले को हमारी बात सही लगेगी भी या नहीं। तो इसलिए हमें टाइम लेना चाहिए किसी भी बात का आंसर देने के लिए, चाहे फिर इंटरव्यू हो या कुछ भी। तो देखिए, before responding in a conversation take some time to think properly about the speaker's opinion and then reply to him. तो आपको रिस्पॉन्स देने से पहले, before responding in a conversation take some time to think, सोचने के लिए कुछ टाइम लेना चाहिए आंसर देने से पहले।
Properly about the speaker's opinion. आपको पहले प्रॉपरली सोच लेना चाहिए कि जो स्पीकर है, जो आपसे पूछ रहा है कोई भी बात, उसका क्या ओपिनियन है, उसकी क्या राय है, and then, then reply to him, तब जाकर आप उसको रिप्लाई दें। It shows, ये क्या शो करता है, it shows you are genuinely interested in him. इससे पता चलता है कि आप जेन्युइनली उस चीज़ में इंटरेस्ट करते हैं या फिर आप उसकी बात को अच्छे से प्रॉपरली अंडरस्टूड मतलब समझ रहे हैं। Which is a good traits, isn't it? Also, it will give you little time to respond to him. तो आपको कुछ समय लेना ही चाहिए अपने आंसर का रिस्पॉन्स करने के लिए, क्योंकि इससे पता चलता है कि आप उस चीज़ में कितने इंटरेस्ट लेते हैं या फिर आप उस चीज़ को कितने अच्छे से समझ रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा रिस्पेक्ट योर ऑडियंस। अब देखिए, अगर आप एक स्पीकर हैं, आपके अंदर ये चीज़ होनी चाहिए कि आप अपनी ऑडियंस की रिस्पेक्ट कर रहे हैं या फिर जिससे भी आप बात कर रहे हैं, अगर आप उससे उसे रिस्पेक्ट देंगे तभी वो आपको रिस्पेक्ट देगा। तो respect your audience. As a speaker you should respect your audience. हमें अपनी ऑडियंस की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। There are here, they are here for you to listen. वो आपको सुन रहा है, आप ये सोचिए वो आपको सुन रहा है। They want to listen to your ideas, वो आपके आइडियाज सुन रहा है। To you must respect them, remember the quote. तो आप इस क्योट को याद कर लीजिए, अगर आप उसको रिस्पेक्ट दे रहे हैं, गिव रिस्पेक्ट टेक रिस्पेक्ट। चाहे कहीं भी आप, चाहे स्पीकर नहीं भी हैं, तब भी अगर आप किसी से बात कर रहे हैं, कन्वर्सेशन कर रहे हैं, अगर आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, आप उसको सोच समझ कर जवाब नहीं देंगे, तो वो आपको भी रिप्लाई में रिस्पेक्ट नहीं मिलने वाली। अगर आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं करें तो आपकी भी कौन रिस्पेक्ट करेगा। Next one is engage your listeners. अगर आप एक स्पीकर हैं मान लीजिए, है ना, तो हमें अपने लिसनर्स के साथ इंगेज होना चाहिए। देखिए, your audience must be active in listening to you. ये ध्यान रखना चाहिए हमें कि हमारी जो ऑडियंस है, जिसको हम अपनी बात कह रहे हैं, वो एक्टिव है भी या नहीं। But if they are not, you can ask them questions. मतलब अगर वो एक्टिव नहीं है तो आप उससे कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, है ना। आपकी बात में इंटरेस्ट लाना चाहते हैं अगर आप किसी का, तो उससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं या उसके ओपिनियन पूछ सकते हैं, to grab their attention back, उसकी अटेंशन को वापस लाने के लिए। Usually this trick is used in speakers. तो ये जो ट्रिक है ज़्यादातर स्पीकर्स यूज कर, यूज़ करते हैं। Where there are one speaker and a large number of listener, जहाँ पर एक स्पीकर होता है और लार्ज नंबर ऑफ लिसनर्स होते हैं, वहाँ इस ट्रिक को यूज़ किया जाता है। जैसे मान लीजिए स्टेज पर आप स्पीक दे रहे हैं, है ना, स्पीकिंग कर रहे हैं, तो आप बोल रहे हैं तो आपको ये जानना है कि आपके ऑडियंस को आप में इंटरेस्ट आ भी रहा है या नहीं, तो आपको उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछने चाहिए, उनके ओपिनियन पूछने चाहिए, ताकि आप उनकी अटेंशन को वापस से ग्रैब कर सकें।
Improve your communication skills to attend their attention, you can use this. तो आप अगर किसी की अटेंशन पाना चाहते हैं, है ना, तो आपको अपनी लिसनर से एंगेज होना पड़ेगा। Next one is brief but to the point. आपको ब्रीफली बताना है बट टू द पॉइंट। कैसे? आप अगर बहुत ज़्यादा बोलते जाते हैं बोलते जाते हैं तो इससे आपकी ऑडियंस जो है ना बोर हो जाती है, या कोई भी हो, चाहे आप स्पीकर नहीं भी हैं, अगर आप किसी से बात कर रहे हैं, इंटरव्यू में आंसर दे रहे हैं मान लीजिए, अगर आप किसी की बात का टू द पॉइंट आंसर नहीं देते हैं तो वो समझता है इसको आता ही नहीं है, ठीक है, और वो टाइम वेस्टेज हो जाता है। We know from of our particular topic but it doesn't mean we speak everything. अगर ऐसा नहीं है कि आप सब कुछ जानते हैं तो आप सब कुछ बोल देंगे। We know from the our particular topic, हमें अपना पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए। इट डज नॉट मीन कि speak everything at the time of conversation. ये नहीं कि आप कन्वर्सेशन के समय सब कुछ बात बोलते हैं एक ही बारी में, तो इससे जो है सामने वाले का इंटरेस्ट जो है। नेक्स्ट देखिए, कीप इट सिंपल, आपको अपने वर्ड सिंपल्स रखने चाहिए एंड स्मॉल रखने चाहिए, and avoid to keep going and going. तो बोलते बोलते जाता नहीं चाहिए, आपको अपने वर्ड सिंपल एंड स्मॉल रखने हैं और ये नहीं कि आप बोलते जा रहे हैं, बस टू द पॉइंट बात करनी है। It will start losing audience interest, इससे ऑडियंस का इंटरेस्ट भी खत्म हो जाएगा and time wastage will waste their time. तो गो ऑन पॉइंट ऑलवेज, तो हमेशा हमें अपनी पॉइंट की बात करनी चाहिए, ये नहीं घुमा फिरा के बात कर रहे हैं, तो इससे सामने वाले का जो है इंटरेस्ट खत्म हो जाता है आपकी बात सुनने में और टाइम वेस्टेज भी होता है। Next, basic of non verbal. Non verbal communication का बेसिक आपको पता होना चाहिए अगर आप इफेक्टिव कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, क्योंकि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपकी प्रेजेंटेशन का। देखिए, non verbal communication act as a presentation to your words. ये एक तरीके की प्रेजेंटेशन है आपके वर्ड्स की, कि आप अपने वर्ड्स को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं, मतलब आपका बोलने का टोन कैसा है किसी से, है ना, आपकी वॉइस का टोन बहुत इंपॉर्टेंट करता है आपके वर्ड को प्रेजेंट करने में, है ना, आइडियाज़ को प्रेजेंट करने में। It describes you more about your thought. इससे आप क्या बताते हैं कि आप किसी के बारे में क्या सोचते हैं या आपके उसके लिए क्या थॉट हैं। अकॉर्डिंग टू अ सर्वे, देखिए, according to a survey we humans use the mostly non non verbal form of communication in fewer words. अगर हम सर्वे के अकॉर्डिंग बताएं तो जनरली यहाँ पर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का ही मोस्टली यूज़ किया जाता है, राइट, क्योंकि अगर हम कहीं किसी के पास जा रहे हैं तो हमारे फेस एक्सप्रेशन, वॉइस का जो टोन है और बॉडी लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट करती है। जैसे हम सेलिंग सेल्समैन हैं तो हमें किसी से कैसे बॉडी लैंग्वेज प्रेजेंट करनी है, अपना टोन कैसा रखना है वॉइस का, तो उधर ये यूज़ होता है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। देखिए, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को मैंने नीचे डिस्क्राइब किया है। Non verbal communication, information is shared without the use of written और स्पोकन वर्ड्स। अपनी इन्फॉर्मेशन को शेयर करना without written and spoken words. Include, इसमें क्या आ जाता है example, facial expression, tone of voice, body language, body language and gesture. I hope आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो please like, share and subscribe.